हाँ जी, गुड इवनिंग। आप आए दिन सुनते रहते होंगे कि इस इंसान ने जीएसटी का आईटीसी वाला 200 करोड़ का स्कैम कर लिया, किसी और ने 500 करोड़ का कर लिया, किसी ने 2000 करोड़ का कर लिया। दिमाग में कभी कभी आता भी होगा कि ये स्कैम्स होते कैसे हैं प्रैक्टिकली। सिलेबस का पार्ट है नहीं, लेकिन जानने का मन करता है। तो आज मैं वही करने वाला हूँ। मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा कि आईटीसी के स्कैम्स करे कैसे जाते हैं प्रैक्टिकली और यहाँ पे दिक्कतें भी कैसे आ सकती हैं। ये चीज़ आपको कहीं भी किसी भी न्यूज़ आर्टिकल में नहीं मिलेगी। जिन भी न्यूज़ आर्टिकल में रिपोर्टिंग आती है कि इतने इतने का स्कैम हो गया है, वहाँ पे स्कैम करने वाले का नाम, स्कैम का अमाउंट वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें आती हैं। स्कैम कैसे करा जाता है वो नहीं आती है। वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा, लेकिन ये video देखने से पहले इंश्योर कर लीजिएगा जीएसटी के बेसिक्स वो आपको पता हो, क्योंकि अगर आपको बेसिक्स भी नहीं पता होंगे तो जितनी एडवांस लेवल की डिस्कशन हम यहाँ पे करने वाले हैं वो बिल्कुल ही आपके ऊपर से जाने वाली है। कोशिश करके या तो क्लासेस के थ्रू या फिर सेल्फ स्टडी के थ्रू, जिस भी तरीके से जीएसटी के बेसिक्स अपने सही कर लीजिएगा, स्ट्रॉन्ग कर लीजिएगा और उसके बाद video को देखिएगा, मज़ा आ जाएगा पूरा का पूरा स्कैम समझने में। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको टैक्स इवेजन जो भी बताने वाला हूँ GST ITC Scam के बारे में, उसमें दोनों तरीके के स्कैम्स आपको बताने वाला हूँ। The first one is going to be very easy for the department to detect, आसानी से वो पकड़ सकते हैं आपको स्कैम करते हुए, बहुत ईजीली जेल में डाल सकते हैं। And the second one is very difficult for the department to detect. दोनों ही बताने वाला हूँ, दोनों में दिक्कत क्या हो सकती है, दोनों चीज़ें मैं आपको बताऊंगा और फ़ायदे क्या होते हैं लोगों को वो भी बताऊंगा। उसको स्टार्ट करने से पहले एक बार जल्दी से कुछ बेसिक्स को रिवाइज कर लीजिए जो कि बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं इस पूरे के पूरे जीएसटी स्कैम को समझने में। देखिए, जीएसटी जो भी पे करा जाता है सरकार को, यानी कि नेट जीएसटी, वो कैसे निकाला जाता है? Output tax minus input tax credit. जहाँ पे दोनों ही टर्म्स होती क्या हैं, आपने जितने का भी आउटपुट निकाला है, यानी कि जितने की भी सेल्स करी है गुड्स की या फिर जितने की भी सर्विसेज प्रोवाइड करी है किसी भी इंसान को एक टैक्स पीरियड के अंदर, उसको बोला जाता है आउटपुट। उस पर आने वाला टैक्स कैसे निकाला जाता है? आउटपुट की जो भी वैल्यू है उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए जीएसटी के रेट से, आपको पता चल जाएगा आउटपुट पे टैक्स कितना आता है। लेटेस्ट से 10 लाख का अमाउंट आता है तो मुझे सरकार को 10 लाख रुपए नहीं देने पड़ेंगे आउटपुट की वजह से। क्यों? क्योंकि मैंने इनपुट्स जो भी यही बिजनेस करने के लिए यूटिलाइज करे थे, जैसे कि input services, inputs, capital goods, तीनों ही चीज़ें जो भी मेरे बिजनेस में यूटिलाइज हो रही थी, ये बिजनेस चलाने के लिए काम आ रही थी, जिस बिजनेस में आउटपुट भी निकल के आ रहा था, उन चीज़ों को प्रोक्योर करने के टाइम पे भी मैंने जीएसटी पे करा होगा। तो मैं सरकार को बोलूँगा मुझे 10 लाख का जीएसटी देना पड़ रहा है, लेकिन मैं पूरा नहीं पे करने वाला तुम्हें अब। क्यों? क्योंकि इनपुट लाने के टाइम पे मैंने तुम्हें 3 लाख रुपए, लेटेस्ट से फॉर एग्जांपल 3 लाख रुपए मैंने पे करे थे, तो 3 लाख ऑलरेडी पे कर चुका हूँ। सरकार क्या कहेगी, ठीक है 10 लाख तुम्हें पे करने थे, 3 लाख ऑलरेडी पे कर चुके हो, इतने का इनपुट टैक्स क्रेडिट ले लो और 7 लाख रुपए की पेमेंट हमें अभी भी तुम्हारी करनी बाकी है, ये पेमेंट कर दो। तो मैं कहूँगा ठीक है 7 लाख की पेमेंट मैं करने वाला हूँ और वो मैं कर भी दूंगा।
ये प्रोसेस चलता है आपका जीएसटी का। अभी इनपुट टैक्स क्रेडिट जो होता है वो किसको मिलता है? सिर्फ और सिर्फ जीएसटी वाले रजिस्टर्ड सप्लायर्स को मिलता है, किसी और इंसान को, नॉन बिजनेसमैन को क्यों नहीं मिलता? क्योंकि उनका आउटपुट टैक्स होगा ही नहीं। अगर आउटपुट टैक्स ही नहीं होगा तो आईटीसी माइनस कहाँ से करोगे? आईटीसी लेके करोगे क्या? रिफंड तो मिलने से रहा, तो ये लेके करोगे क्या? इसीलिए ये आईटीसी किसको दिया जाता है? सिर्फ और सिर्फ बिजनेसमैन को दिया जाता है, ताकि वो आउटपुट टैक्स से आईटीसी को माइनस करके डिटरमाइन कर पाए कि सरकार को अभी भी कितना टैक्स पे करना बाकी है। ये हो गया पूरा का पूरा प्रोसेस। अब हल्का सा रिटर्न्स को भी समझ लेते हैं, या फिर चलिए रिटर्न्स को बाद में समझेंगे, पहले समझते हैं इवेजन हो कैसे रही है। और इवेजन को समझने के लिए हमें कुछ किरदार देखने पड़ेंगे, कुछ कैरेक्टर्स देखने पड़ेंगे जो भी हमारी स्टोरी के अंदर यूज़ होने वाले हैं। पहला है चिंटू सिक्योरिटी सर्विसेज। नाम से पता चल रहा है क्या सर्विस प्रोवाइड करते होंगे। ये लोगों को मैन पावर देते हैं, बॉडी गार्ड्स देते हैं, जो कि सिक्योरिटी सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। अभी जो बॉडी गार्ड्स दिए जाते हैं परमानेंट बेसिस पे भी दिए जाते हैं कि पूरा साल आप ही प्रीमाइसेस पे रहेंगे, आपको प्रोटेक्शन देंगे, और कुछ केसेस में डेली बेसिस पे भी दिए जाते हैं कि न्यू ईयर का इवेंट है, कहीं ना कहीं पे पार्टी हो रही है, ज़्यादा सिक्योरिटी गार्ड्स की ज़रूरत है, तो एक दिन के लिए दे दी जाती है। So depending on the requirements of the client, Chintu क्या करता है, सिक्योरिटी सर्विसेज प्रोवाइड करता है। तो ये है हमारा पहला किरदार हमारी स्टोरी के अंदर। दूसरा कौन है? डीजे बॉबी। अब डीजे बॉबी क्या करते हैं? डीजे बॉबी का डीजे है जहाँ पे वो लोगों को नचाते हैं। अभी जो डीजे बॉबी हैं और चिंटू सिक्योरिटी सर्विसेज हैं, इनकी साठ घाट देखिए, इनकी कोल्यूजन देखिए GST ITC Scam करने में, आपको समझ आएगा गेम चल क्या रहा है। और यहाँ पे मैं बहुत डिटेल में बताने वाला हूँ। इसी video से रिलेटेड एक बिल ट्रेडिंग की मैंने video बनाई थी पास्ट में, आप में से जितनों ने देख रखी है उससे काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे इस video में पता चलने वाली हैं। इसमें बिल ट्रेडिंग की बात होगी, लेकिन उसमें कुछ ना कुछ क्वेश्चंस ओपन रह गए थे, वो भी मैंने यहाँ पे क्लोज कर दिए हैं। और उसके साथ साथ ITC Scam एक्चुअली कैसे करा जा सकता है और जब ऐसे करा जाता है, ये तो आपका आसान तरीका है, इसमें कॉम्प्लिकेशंस कैसे बढ़ सकती हैं, सारी की सारी चीज़ें इसी video में हम कवर कर लेंगे। तो धीरे धीरे करके कॉम्प्लिकेशंस में बढ़ाता जाऊंगा, एक एक करके स्टेप चढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे है आपकी चिंटू सिक्योरिटी सर्विसेज और यहाँ पे है आपके डीजे बॉबी। डीजे बॉबी क्या करते हैं, वो चिंटू सिक्योरिटी सर्विसेज के पास आते हैं और आके कहते हैं भैया मैन पावर है क्या? तो चिंटू कहता है बिल्कुल मैन पावर ही मैन पावर है, बताओ कितनी चाहिए। तो डीजे बॉबी कहते हैं कि भाई साहब हमें मैन पावर की एक्चुअली ज़रूरत नहीं है, लेकिन मेरा एक बिज़नेस है। कौन सा बिज़नेस है? मैं चलाता हूँ डिस्को, जहाँ पे आके नाचने की अलग से फीस लगती है, तो लोगों से मैं पैसे लेता हूँ, अच्छा खासा बिजनेस चल रहा है, जीएसटी पेबल भी निकल के आता है, लेकिन इतना जीएसटी सरकार को देना वो मुझे चुभ रहा है और वो मुझे कम करना है। और मुझे भी वही दिक्कत है कि GST payable to the government ये तो कम करना है, लेकिन आउटपुट टैक्स इसको मैं कम नहीं कर सकता। मेरे जो रेवेन्यूज़ हैं वो किसी ना किसी रीज़न की वजह से कंसील नहीं करे जा सकते, तो मुझे पूरी की पूरी जो गेम खेलनी है वो यहीं पे खेलनी है। अब मेरा लेटेस्ट से आउटपुट टैक्स निकल के आ रहा था एक करोड़ का और बीस लाख रुपए का इनपुट टैक्स क्रेडिट जेन्युइन मेरे पास है ऑलरेडी, इतना तो मैं माइनस करता ही हूँ, लेकिन स्टिल अस्सी लाख रुपए सरकार को देने पड़ रहे हैं, मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, मैं नहीं देना चाहता इतना पैसा। तो मुझे आईटीसी और अवेल करना है, इसको कम नहीं कर सकता, इसको तो बढ़ा सकता हूँ ना। तो इसको बढ़ाने की कोशिश कर रहा है कौन? डीजे बॉबी।
अब डीजे बॉबी की ये कोशिश कामयाब होगी नहीं होगी कैसे पता चलेगा? केस को देख के पता चलेगा। चिंटू सिक्योरिटी सर्विसेज, चिंटू क्या कहता है डीजे बॉबी को? वो कहता है आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं, मैं आपका टैक्स बचवाता हूँ। कैसे बचवाता हूँ देखिए, मेरे बिजनेस की एक यूनिकनेस क्या है, मेरे पास काफ़ी सारे लोग जो आते हैं वो कंज्यूमर्स होते हैं, बिजनेसमैन नहीं होते हैं, जो कि अपने पर्सनल पर्पसेस के लिए सिक्योरिटी गार्ड्स की सर्विसेज हायर करते हैं, जेन्युइन कंज्यूमर्स होते हैं। तो ये जो जेन्युइन कंज्यूमर्स हैं जो कि सिक्योरिटी सर्विसेज मुझसे लेते हैं, इनको बिल का कुछ नहीं करना होता क्योंकि पर्सनल एक्सपेंडिचर है, ना ही इनकम टैक्स में कोई भी टैक्स बचा सकते हैं, इनकम टैक्स के नाम पे एक्सपेंस की तरह भी क्लेम नहीं कर सकते इस खर्चे को, ना ही इनको जीएसटी का आईटीसी मिलेगा क्योंकि अभी अभी मैंने आपको क्या बताया था, आईटीसी बस मिलता है जीएसटी सप्लायर्स को। तो ये क्योंकि बिजनेस की ट्रांजैक्शन है ही नहीं, आईटीसी का कोई मतलब ही नहीं बनता। तो अब यहाँ पे होता क्या है, मान लीजिए ऐसे काफ़ी सारे लोग मेरे पास आए थे, ये दस लाख रुपए की सर्विसेज ले जाते हैं, तो इनको मैं बोलता क्या हूँ, भाई साहब आप जो सर्विसेज ले रहे हैं इनमें बिल चाहिए या फिर नहीं चाहिए? ये कहते हैं बिल बिल्कुल चाहिए। मैं कहता हूँ ठीक है, दस लाख रुपए की सर्विसेज थी, अगर आपको बिल चाहिए तो एटीन परसेंट जी एस टी मैं आपसे एक्स्ट्रा लूँगा, दे दीजिए इलेवन पॉइंट एट लाख रुपीज़, मैं आपको बिल दे देता हूँ। ये इंसान क्या कहता है, नहीं चाहिए, रखो अपने पास बिल, मुझे तो एटीन परसेंट बचाने हैं, क्योंकि बिल का करूँगा क्या, कहीं पे कोई खर्चा थोड़ी क्लेम करना, तो बिल अपने पास रखो, मैंने सर्विसेज लेनी थी वो मैंने ले ली है, दस लाख रुपए तुम्हें दूंगा, काम खत्म। और यही कमजोरी का फ़ायदा उठाता है चिंटू। चिंटू को दस लाख में ही देना था, this was in inclusive of GST price, ये जीएसटी इंक्लूड करने के बाद प्राइस था, लेकिन उसने कंज्यूमर को ये बोल के कि इसके ऊपर से एटीन परसेंट जीएसटी ले लूँगा, उसको इनवॉइस नहीं दिया। तो यहाँ पे दस लाख रुपए इसको रिसीव हो गए कंज्यूमर से, उसको सिक्योरिटी सर्विसेज दे दी गई और यहाँ पे इनवॉइस नहीं दिया गया। इनवॉइस भी देना चाहिए था, इनवॉइस देते तो यहीं पे चिंटू और कंज्यूमर के बीच में ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाती। ट्रांजैक्शन का एक पार्ट रोक लिया गया, कौन सा पार्ट? इनवॉइस। अब इस इनवॉइस का क्या करेगा ये चिंटू? चिंटू ने इनवॉइस को रोकने के लिए पूरी की पूरी प्लानिंग क्यों करी? क्योंकि ये इनवॉइस मार्केट में बेचा जा सकता है, इसकी वैल्यू है अपनी। कैसे? जैसे ही डीजे बॉबी इसके पास आए थे तो चिंटू ने क्या बोला, ऐसे कंज्यूमर्स मेरे पास बहुत सारे आ रहे हैं, दस लाख रुपए के इनवॉइसेस मेरे पास इकट्ठे हो गए हैं, सारे के सारे तुम्हें दे देता हूँ, तुम अपने डिस्को में दिखा देना कि मेरी सिक्योरिटी सर्विसेज आए दिन तुम लेते रहते थे और दस लाख रुपए का खर्चा तुमने कर दिया है मुझ पे, और ये दस लाख रुपए क्या होने वाले हैं, तुम मुझे ऑनलाइन दे देना, मैं तुम्हें कैश में वापस कर दूंगा। तो सरकार को लगेगा दस लाख रुपए का खर्चा तुमने करा था, लेकिन एक्चुअली तुम एक रुपये भी मुझे नहीं दोगे, क्योंकि पूरे दस लाख रुपए मैं तुम्हें कैश में लौटा दूंगा। तो ये तो हो गई चिंटू और डीजे बॉबी के बीच की ट्रांजैक्शन। आपके दिमाग में आएगा इसका टैक्स कहाँ से बचा, पूरी ट्रांजैक्शन इसका टैक्स बचाने के लिए हो रही थी ना, वो कहाँ पे बचा? देखिए यहाँ पे चिंटू धांधलीबाजी कर क्या रहा है, वो सरकार को दिखा ही नहीं रहा कि ये दस लाख की सिक्योरिटी सर्विसेज उसने इन लोगों को दी थी। वो कह रहे हैं मैंने सर्विसेज जो दस लाख की थी ये मैंने दी ही डीजे बॉबी को है, जो कि एक बिजनेसमैन है और अपने बिजनेस को चलाने के लिए उसने ये इनपुट सर्विसेज मुझसे ली हैं। क्या डीजे बॉबी एलिजिबल होगा इस पर जितना भी जीएसटी पे करा है उसका आईटीसी लेने के लिए? बिल्कुल एलिजिबल होने वाला है।
तो इन्होंने जितना भी दिखाया होगा, 10 लाख रुपए का लेटेस्ट अमाउंट दिखाया था which is inclusive of GST. 18% के रेट पे अगर आप जीएसटी मानते हैं तो रिवर्स कैलकुलेशन करके आपको पता चल जाएगा कंसिडरेशन निकल के आएगी इतने की, और इसका 18% ये रहा आपका जीएसटी का अमाउंट, दोनों मिला के बन जाते हैं 10 लाख का अमाउंट। तो इसको इनवॉइस रेज कर दिया जाएगा डीजे बॉबी को, कितने का, 8,47,457 sales consideration and GST 152543, दोनों मिला के 10 लाख बन जाते हैं। 10 लाख ऑनलाइन पेमेंट ले ली जाएगी सरकार को दिखाने के लिए और वही 10 लाख रुपए वापस दे दिए जाएंगे। अभी भी आपके दिमाग में आ रहा होगा टैक्स कहाँ पे बचा है, कुछ ही देर में बताने वाला हूँ, ध्यान रखिएगा। कोई भी पार्ट अगर इस कहानी का आपने बीच में छोड़ दिया या फिर स्किप कर गए, पूरी कहानी ही समझ नहीं आने वाली। बहुत ध्यान से सुनिए एक छोटी छोटी चीज़ को। अभी तक क्या हुआ है, इस इंसान को बस इनवॉइस दिया गया है 10 लाख रुपए का, जिसमें बाइफर्केशन ये है कंसिडरेशन की और जीएसटी की, और क्या करा गया है, पैसे का लेन देन हो गया है, 10 लाख रुपए ऑनलाइन लिए हैं, 10 लाख रुपए वापस दे दिए हैं। अब इसके पास इनवॉइस आ गया है। ये इनवॉइस इसको बेचने के लिए चिंटू कुछ कंसिडरेशन भी चाहेगा, कुछ तो पैसा मिलना चाहिए ना। 10 लाख रुपए जो ऑनलाइन आया था वो तो पूरे के पूरे वापस दे दिए, मुझे कुछ तो इनकम होनी चाहिए ना, उसी के लिए तो सारी की सारी धांधलेबाजी मैं कर रहा हूँ। तो उसको कमीशन लेटर से 1 लाख रुपए का मिल जाता है। कैसे मिलेगा? ब्लैक में मिलेगा, वाइट में नहीं मिलने वाला। क्योंकि अगर सरकार को ये चीज़ दिख गई तो उनको पता चल जाएगा ना यहाँ पे बिल ट्रेडिंग हो रही है। तो ये 1 लाख रुपए वापस लेना इस इंसान से और उसको 10 लाख रुपए वापस देना, दोनों ही चीज़ें ब्लैक में होंगी, बैंकिंग चैनल से नहीं होने वाली। सरकार को उसकी भनक नहीं पड़नी चाहिए। तो ये चीज़ हो गई है, पूरी की पूरी ट्रांजैक्शन को अंजाम दे दिया गया है। इसने अपना कमीशन कमा लिया है लाख रुपए का, लेकिन डीजे बॉबी को कहाँ पे फ़ायदा हुआ है अभी तक हमें पता नहीं चला है। अब पता चल जाएगा कैसे। देखिए ये जो इनवॉइस आ गया है ना डीजे बॉबी के पास, इसके बेसिस पे डीजे बॉबी क्या क्लेम करेगा? ये क्लेम करेगा भाई साहब मैंने एक्चुअली सिक्योरिटी सर्विसेज ली थी चिंटू से, ये थोड़ी बता रहा है सरकार को कि किसी और ने ली थी, मेरे पास तो बस बिल आया था। सरकार को जो दिख रहा है उनको क्या दिख रहा है, उनको पेपर पे अपने चैनल्स के थ्रू, बैंकिंग चैनल्स के थ्रू दिख रहा है कि पेमेंट का लेन देन हुआ है और इस इंसान के पास इनवॉइस पड़ा है। तो सरकार क्या कभी भी इस इंसान पे डाउट करेगी कि इसने सर्विसेज नहीं ली होंगी? नहीं, ये दोनों ही कहेंगे, देने वाला कह रहा है मैंने सर्विसेज दी थी, लेने वाला कह रहा है मैंने सर्विसेज ली थी। सरकार के पास कोई भी रीज़न नहीं है डाउट करने के लिए। सरकार हो सकता है पकड़ भी ना पाए स्टार्टिंग में, एंड में कैसे पकड़ेगी बाद में बताऊंगा। तो यहाँ पे पूरी की पूरी ट्रांजैक्शन हो गई है, भाई साहब के पास इनवॉइस आ गया है जो कि देख के लग रहा है कि उन्होंने सिक्योरिटी सर्विसेज ली है। अब ये इनवॉइस दो जगह पे चिपकाने वाले हैं, कहाँ पे? इनकम टैक्स एक्ट वहाँ पे भी चिपकाने वाले हैं, जीएसटी एक्ट वहाँ पे भी चिपकाने वाले हैं। इनकम टैक्स एक्ट में क्यों चिपका रहे हैं? ताकि ये जो कंसिडरेशन का अमाउंट है 847457, अगर इनके ऊपर 30% का टैक्स रेट लगता है डीजे बॉबी पे, तो ये 30% के रेट पे अगर इतना खर्चा क्लेम कर गए, अपनी इनकम को इतने अमाउंट से रिड्यूस कर गए, ये तो फेक एक्सपेंस है ना, एक्चुअली तो इन्होंने खर्चा इनकर नहीं करा। तो ये फेक एक्सपेंस दिखा के अगर इनकम को रिड्यूस कर पाएंगे जेन्युइन इनकम को, तो उस जेन्युइन इनकम ऑफ 847457 उस पर 30% के रेट पर जो टैक्स इनको पे करना पड़ता, अब नहीं पे करना पड़ेगा। तो कितना पैसा बचा गया इनकम टैक्स के नाम पे? 847457 मल्टीप्लाइड बाय 30%, इतना तो इनको बचत की तरह देखने को मिलता है किस पे? इनकम टैक्स के नाम पे। वही चीज़ मैंने लिखी, benefits to DJ Bobby. Net savings इनकी कितनी हो गई? 254237, इतना तो इनकम टैक्स में उनको बच जाएगा। कैसे? इतना फेक एक्सपेंस क्लेम करके।
बात करते हैं जीएसटी एक्ट की। ये जितना भी जीएसटी इन्होंने पे करा है, ये बोलेंगे ये मेरे बिजनेस के लिए एक इनपुट है और ये जो इनपुट सर्विसेज मैंने ली हैं क्योंकि मेरे बिजनेस से रिलेटेड हैं and this is not restricted under section number 17(5), so what is going to happen is इसका भी मुझे आईटीसी मिल जाएगा पूरे अमाउंट का, रिफंड नहीं मिलेगा, लेकिन मेरी जो भी आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी आ रही थी उससे मैं माइनस कर दूंगा। तो क्या इतने भी पैसे में एक्स्ट्रा बचा गया? बिल्कुल। क्या एक्चुअली इन्होंने 10 लाख रुपए दिए हैं? नहीं, जो भी सरकार को दिखाए थे कि मैंने पैसे दे दिए हैं इनको कैश में वापस मिल गए हैं, तो ये एक्चुअली इनका खर्चा नहीं है, लेकिन स्टिल इनकम टैक्स में भी फायदा दे रहा है, जीएसटी में भी फायदा दे रहा है। तो 152543 इतनी जीएसटी लाइबिलिटी रिड्यूस कर दी, इतने का भी फायदा हो गया। लेकिन इनको 1 लाख रुपए का कमीशन देना पड़ा था चिंटू को, वो मैंने आपको बताया था ना, वो चीज़ यहाँ से माइनस कर दीजिए। तो ये प्लस ये माइनस ये, इतने का नेट बेनिफिट हो गया है डीजे बॉबी को। कितने का? 3 लाख रुपए का फायदा हो गया है सिर्फ बिल ट्रेडिंग से। क्या मज़ेदार स्कीम लग रही है? बिल्कुल। शायद मन में कहीं ना कहीं लग भी रहा होगा कि हम डीजे बॉबी बन जाते हैं या फिर चिंटू बन जाते हैं, अरे कुछ तो बन जाते हैं, इनके कंसल्टेंट बन जाते हैं, कमीशन में कमीशन मार लेंगे। लेकिन आपको तीनों में से कुछ भी नहीं बनना। क्यों नहीं बनना है कुछ ही देर में आपको बताने वाला हूँ मैं। तो यहाँ पे अभी तक सब कुछ देख के बहुत अंकी डोरी लग रहा होगा कि मज़े आ गए यार, डीजे बॉबी के भी मज़े आ गए, 3 लाख रुपए बचा गए। फ़ायदे देखिए सबको क्या क्या हो गए इस पूरे अरेंजमेंट से। चिंटू को क्या फ़ायदे हो गए? बेनिफिट्स टू चिंटू, इनको एक्स्ट्रा कमीशन इनकम मिल गई लाख रुपए की। अगर ये एक्चुअली इनवॉइसेज इशू कर देते कंज्यूमर्स को तो ये पूरी की पूरी धांधलेबाजी कर नहीं पाते और ये लाख रुपए की जो कमीशन इनकम कमा गए हैं वो भी नहीं कमा पाते। आपके दिमाग में आएगा यहाँ पे जो 10 लाख रुपए पे एक्स्ट्रा इनको जीएसटी अब पे करना पड़ेगा क्योंकि इन्होंने ट्रांजैक्शन को रिटर्न में दिखा दिया होगा, तो वो तो लॉस हो गया ना चिंटू को। लॉस नहीं हो गया, 10 लाख रुपए पे जीएसटी ये हमेशा से ही पे करने वाला था। ये जो अमाउंट है ये हमेशा से ही इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी अमाउंट था। इसको जितना भी पैसा कलेक्ट करना था कंज्यूमर से इंक्लूडिंग द जीएसटी, वही अमाउंट इसको कोट करा गया था। बस इसको झूठ बोल दिया गया था कि ये एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी अमाउंट है, अगर तुम इनवॉइस लेना चाहते हो तो जीएसटी अलग से देना पड़ेगा। ये कहानी इसको क्यों बोली गई थी? ताकि ये इनवॉइस ना ले। तो ये 10 लाख रुपए की जब भी अपनी सेल दिखाएगा, इतने का रेवेन्यू दिखाएगा कि मुझे रिसीव हो गया है, इसके भी दो हिस्से हो जाएंगे, यही दोनों हिस्से। इतना जीएसटी चिंटू सरकार को पकड़ा देगा ऐसे का ऐसा, और एक कंसिडरेशन अपनी जेब में रख लेगा। पहले भी इतनी ही मिलनी थी, अभी भी इतनी ही मिली है, लेकिन इसको इनवॉइस ना इशू करके इसने लाख रुपए एक्स्ट्रा कमा लिए। तो क्या मोटे मोटे तौर पर इसने अपना जीएसटी हटा दिया? बिल्कुल, चिंटू को भी फायदा हो गया। और दूसरी चीज़ देखिए, he has less chances of being caught since the entire GST is paid to the government. इसने जीएसटी की चोरी नहीं करी है, इसने बस एक छोटा सा चेंज करा, जो भी सप्लाईज करे थे कंज्यूमर्स को जिनको आईटीसी नहीं मिलना चाहिए था, वो सप्लाईज दिखा दिए हैं कि मैंने किसी बिजनेसमैन को करे हैं, जहां पे इसको सप्लाई का आईटीसी भी मिल जाता है और उसके साथ साथ इनकम टैक्स में भी ये बेनिफिट ले जाता है। क्या सरकार को इससे दिक्कत होएगी? बिल्कुल दिक्कत होएगी। यहाँ पे 3 लाख रुपए का उनका रेवेन्यू गिर रहा है, जितना भी ये बचा रहा है सरकार के पैसे से ही तो बचा रहा है, उनको टैक्स की ज़्यादा कलेक्शन होनी चाहिए थी। तो सरकार इसको पकड़ सकती है, लेकिन तभी पकड़ पाएगी जब भी उनको पता चल जाए कि सर्विसेज इसको दी गई थी, इनवॉइस इसको दिया गया है। और ये चीज़ पकड़ पाना मुश्किल है, इतना आसान नहीं है।
काफ़ी केसेस में पकड़ा जाता है और उस केस में इनको पनिशमेंट्स झेलनी भी पड़ती हैं। पूरा का पूरा आईटीसी डीजे बॉबी को रिवर्स करना पड़ेगा, इनको भी इन्होंने जितना फ़ायदा दिया था पूरा का पूरा पैसा वापस करना पड़ेगा, सरकार को देना पड़ेगा, पेनल्टीज लगती हैं, बहुत दिक्कत होती है, डीजे बॉबी की भी ज़िंदगी बर्बाद, चिंटू की भी ज़िंदगी बर्बाद, लेकिन उनको पकड़ना मुश्किल होता है। तो मैंने आपको वही जो चीज़ बताई थी कि एक टैक्स एविजन मैं आपको बताने वाला हूँ which is very very difficult to detect, this is that tax evasion. अब बात करते हैं छोटी सी चीज़ की। आपको इस पूरे अरेंजमेंट में ऐसा लगा होगा यार ये तो बहुत ईजी एग्जीक्यूट करना, क्यों नहीं करते लोग ये, ज़्यादा लोगों को करना चाहिए। मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बताऊंगा जहाँ पे आप हिल जाएंगे कि ये ट्रांजैक्शन कैसे चिंटू बहुत खतरनाक तरीके से घुमा सकता है अपने फेवर में, और यहाँ पे डीजे बॉबी जितना यहाँ पे फंसते आपको दिख रहे हैं उससे दस गुना ज़्यादा फंस जाएंगे और उनको पता भी नहीं चलेगा। देखिए अभी यहाँ पे सबको लग रहा होगा, चिंटू को भी लग रहा होगा कि कोई दिक्कत नहीं है, पकड़े नहीं जाएंगे, डीजे बॉबी को भी लगेगा पकड़े नहीं जाएंगे। लेकिन प्रैक्टिकली दिक्कत क्या आती है, मान लीजिए आप अपने आप को डीजे बॉबी की जगह पर रखते हैं, आप एक बिजनेसमैन हैं जो कि ऐसे इधर उधर घूम रहे हैं बिल ट्रेडिंग के लिए। प्रैक्टिकली जिस भी इंसान ने इस पर्टिकुलर टेक्निक को समझ लिया, जो भी मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, वो अपनी पूरी ज़िंदगी में GST ITC evasion उसको अटेम्प्ट भी नहीं करने वाला, कभी नहीं करने वाला, क्योंकि उसको कॉन्सिक्वेंसेस पता होंगे। लेकिन जिसको नॉलेज ही नहीं है इस चीज़ की, वो कर जाता है सोच के कि हम पकड़े नहीं जाएंगे, और एंड में जो होता है वो आपको न्यूज़पेपर्स में पढ़ने को मिलता है। तो खैर देखिए यहाँ पे एक छोटी सी दिक्कत क्या हो सकती है। मान लीजिए आप यहाँ पे थे और आप भी ऐसे ही बिल्स ढूंढ रहे थे, चिंटू ने आपको, चिंटू जैसे लेटर से आपको कोई ना कोई इंसान मिल गया जिसने बोला कि मैंने भाई साहब किसी ना किसी कंज्यूमर को कोई चीज़ सप्लाई करी है, कोई भी सर्विस या फिर गुड, और उसको इनवॉइस मैंने नहीं दिया है, वो ही इनवॉइस मैं आपको दे देता हूँ, आप ये इनवॉइस लेना, बिंदास क्या करना, इनकम टैक्स एक्ट में भी क्लेम करना खर्चे को, उसके साथ साथ जीएसटी भी बचाना अपना, और कुछ ना कुछ कमीशन मुझे दे दो। अब आप अपने आप को डीजे बॉबी की जगह देखिएगा, आपको झटका मिलेगा एक बहुत बड़ा झटका। क्या हो सकता है, ये जो आपको ट्रांजैक्शन लग रही थी कि आप भी यहाँ पे नहीं पकड़े जाएंगे, ये आपको क्यों लग रहा था? आपको दिख रहा था चिंटू के पकड़े जाने के चांसेस कम है क्योंकि उसने जो भी करा है ये सरकार के पकड़े जाने के चांसेस कि सरकार पकड़ पाए इस चीज़ को, चांसेस कम है, तो अगर चिंटू नहीं पकड़ा जाएगा मैं भी नहीं पकड़ा जाऊंगा, अगर चिंटू पकड़ा जाएगा तो मैं भी पकड़ा जाऊंगा, ये नहीं पकड़ा जाएगा तो मैं भी नहीं पकड़ा जाऊंगा। अब मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बताता हूँ। What if I tell you, ये जो भी जीएसटी का अमाउंट आपको यहाँ पे बताया जा रहा है, जो कि आप आईटीसी की तरह ले रहे हैं, ये जीएसटी चिंटू सरकार को नहीं पे करने वाला, अपनी जेब में रख लेगा। क्या अब आपको थोड़ा डर लगेगा? बिल्कुल, थोड़ा क्या, थोड़े से बहुत ज़्यादा डर लगना चाहिए आपको, क्योंकि ये जितने भी अमाउंट का आईटीसी आपने लिया है ये उसी कंडीशन पे मिलता है आपको कि आपसे जो भी जीएसटी कलेक्ट करा है चिंटू भाई साहब ने, वो सरकार को दे दिया हो। अगर सरकार तक वो पैसा पहुंचा ही नहीं तो इस अमाउंट पे आईटीसी लेने के लिए आप एलिजिबल नहीं होते हैं। लेकिन जीएसटी का जो मैकेनिज्म है आज के टाइम पे, उसमें एक छोटा सा लूप होल है। लूप होल क्या है उसको देखिए। लूप होल छोटा सा ये है, जैसे ही चिंटू अपनी G S T R one को फिल करेगा, अपनी G S T R one में बताएगा कि मैंने इतने का आउटवर्ड सप्लाई कर दिया है मिस्टर डीजे बॉबी को, तो उसके G S T R one file करते ही आपकी G S T R two A जो होगी, G S T R two A two B of Bobby, DJ Bobby, उसमें पॉपुलेट हो जाएगा कि आपको 10 लाख रुपए का सप्लाई करा गया था, जिसमें से 1.5 लाख के आसपास का आईटीसी निकल के आता है। लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, आप ले पाएंगे। आपको GSTR two A two B देख के लगेगा कि चिंटू ने इस चीज़ को GSTR 1 में डिक्लेयर कर दिया, यानी कि ये सरकार को कल को टैक्स पे कर देगा, अभी नहीं पे करा है, अभी तो बस डिक्लेयर करा है। सरकार भी चौड़ी हो जाती है कि भाई अगर इस इंसान ने डिक्लेयर कर दिया है अपने सप्लाई को तो अब ये नहीं भागने वाला, अब तो पे कर ही देगा, पे नहीं करेगा तो निकलवाना हमें आता है, इसकी प्रॉपर्टी बेच देंगे, घर बेच देंगे, सब कुछ बेच देंगे, पैसा निकलवा लेंगे। तो सरकार कहती है जैसे ही सप्लायर ने GSTR 1 में बता दिया ना कि उसने आपको कोई सप्लाई करा है, हम आपको आईटीसी दे देंगे, लेकिन प्रोविजनल बेसिस पे, ऑन अ कंडीशन कि ये कल को हमें पेमेंट कर दे इसी अमाउंट की। अगर इसने पेमेंट नहीं करी तो क्या होने वाला है, तो उस केस में आपको रिवर्सल करना पड़ेगा उसी अमाउंट का, और उसके बाद हम इसको पकड़ेंगे। अब यहाँ पे देखिए दिक्कत क्या होगी, यहाँ पे जो चिंटू है ना, चिंटू कभी भी इंटेंशन रखता ही नहीं था इस पैसे को सरकार को देने की। चिंटू ने सरकार को भी चीट करा और सरकार के साथ साथ डीजे बॉबी की भी बैंड बजा दी। कैसे डीजे बॉबी की बैंड बजाई उसको समझिए। चिंटू ने क्या करा, चिंटू की प्लानिंग देखिए अलग ही चल रही थी। डीजे बॉबी को लग रहा था चिंटू और डीजे बॉबी वो दोनों एक टीम में है, सरकार एक टीम में है, दोनों मिलकर सरकार को पागल बना रहे हैं। लेकिन एक्चुअली क्या हो रहा था, चिंटू डीजे बॉबी और सरकार दोनों की ही बैंड बजा रहा था। डीजे बॉबी के साथ मिलकर सरकार की बजा रहा था और खुद से ही डीजे बॉबी की बजा रहा था। अब उसने खुद से डीजे बॉबी की कैसे बजाई वो समझने की कोशिश करिएगा। And this is what the tricky part is. ये अगर आपको समझ आ गया तो मार्केट में जितने भी आईटीसी स्कैम्स हो रहे हैं वो इसके बाहर नहीं आने वाले, इसके दायरे से बाहर नहीं आने वाले। आपको समझ आ जाएगा सब में क्या चीज़ हो रही है। देखिए जी, चिंटू का स्टार्टिंग से ही सेकंड प्लान क्या चल रहा था इवेजन का। चिंटू के दिमाग में सबसे पहले ये चीज़ आ गई थी कि जीएसटी नंबर जो भी मैं ले रहा हूँ वो आईटीसी इवेजन के लिए। उसने जब भी अप्लाई करा, उसने हो सकता है किसी भी इंसान को गांव से पकड़ लिया, फिर किसी ऐसी जगह से पकड़ लिया जहाँ पे लोग ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते, उनकी आईडी और बाकी सारी डिटेल्स लेके उसने क्या करा, उसने जीएसटी नंबर के लिए अप्लाई कर दिया ताकि कल को कोई भी इन्वेस्टिगेशन हो, मेरा फ्रॉड पता भी चल जाए लोगों को तो मुझे वो ट्रेस ही नहीं कर पाए, मुझे पकड़ ही नहीं पाए। तो किसी भी इंसान का आधार नंबर लेके बाकी सारी डिटेल्स लेके उसके नाम पे जीएसटी नंबर ले लिया और उसके नाम पे जीएसटी नंबर लेने के बाद क्या करा, बस बिल ट्रेडिंग चालू करी। चिंटू बता क्या रहा है डीजे बॉबी को, मैंने किसी को सर्विसेज दी थी, बिल आपको दे रहा हूँ। एक्चुअली हो क्या रहा है, किसी को भी सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करी गई थी, किसी को भी नहीं, बस ये बिल बांट रहा है, इसको भी बिल बांट दिया, इसको भी बिल बांट दिया, इसको भी बिल बांट दिया। जिनके पास भी बिल पहुंच रहा है वो इस एजम्पशन में जी रहे हैं कि हम तो नहीं पकड़े जाएंगे क्योंकि सर्विसेज कहीं ना कहीं दी गई थी, जीएसटी सरकार को पे करा जाएगा। कुछ भी नहीं हो रहा भाई साहब, ना ही कोई सर्विसेज दे रहा है चिंटू किसी को भी, ना ही जीएसटी सरकार को देने वाला है। वो आप सबको बस बिल देता जा रहा है। और आपके दिल में ये चीज़ कैसे बैठ रही है कि जीएसटी सरकार के पास जाने वाला है? वो आपके दिल में ऐसे बैठ रही है क्योंकि आपकी GSTR two A two B के अंदर आपको दिख रहा है कि यही अमाउंट जीएसटी का वो रिफ्लेक्ट कर गया है, यानी कि चिंटू ने रिपोर्ट कर दिया है कि इतने का सप्लाई उसने मुझे कर दिया है 10 लाख का, जिसमें इतने का आईटीसी मुझे मिल जाना चाहिए। चिंटू भी बिंदास कर रहा है सारी रिपोर्टिंग, उसको रिपोर्टिंग से दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि वो रातों रात गायब होने का प्लान रखता है। इसको फर्क नहीं पड़ रहा कि सरकार को पता चलता जा रहा है मैं कितने की रिपोर्टिंग कर रहा हूँ आउटवर्ड सप्लाईज की। चिंटू धड़ाधड़ एक के बाद एक मल्टीपल बिजनेसमैन को ऐसे ही इनवॉइसेस बेचता गया, कमीशन इनकम कमाता गया ब्लैक में, और उसके बाद एक दिन आता है जब चिंटू का स्कैम पब्लिक को पता चल जाता है, डिपार्टमेंट को पता चल जाता है। और इस पूरे के पूरे प्रोसेस में चिंटू ने एक साल निकाल लिया होता है और इस साल के अंदर डीजे बॉबी को पता चलता है कि मुझे 10 लाख का इनवॉइस मिला था और मेरे जैसे ऐसे बहुत सारे लोग और थे जिनको पागल बनाया गया था चिंटू के द्वारा, जिनको ये बिल्स बेचे गए थे बिल ट्रेडिंग के प्रोसेस में, जो सारे के सारे सोच रहे थे चिंटू एक्चुअली किसी को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, बस बिल्स हमें दे रहा है, हम कभी नहीं पकड़े जाएंगे, जीएसटी पे सरकार के पास पहुंच रहा है तो सरकार को भी भनक नहीं पड़ेगी। ऐसे बहुत सारे लोग थे। सबको मिला के 600 करोड़ का रेवेन्यू चिंटू ने एक साल में बुक कर दिया था। किसी का भी जीएसटी का सरकार के पास पहुंचा नहीं पहुंचा। क्यों? ये क्या करता था, ये बस अपनी जीएसटी आर वन के अंदर बिंदास डिक्लेयर करता था कि इसको मैंने 10 लाख का सप्लाई कर दिया, इसको 50 लाख का कर दिया वगैरह वगैरह, लेकिन कभी भी अपनी G S T R three B ये फाइल नहीं करता था। ये फाइल करने के टाइम पे प्रूफ आ जाता है कि आपने पेमेंट करी है। कैसे? दिस माइनस दिस जो भी अमाउंट है वो पे इसको फाइल करने के टाइम पे निकल के आता है। ये तो बस डिक्लेरेशन होती है। तो ये डिक्लेरेशन देता गया और क्योंकि जीएसटी सिस्टम के अंदर फ्लॉ है, वो सामने वाले इंसान को, सामने वाली पार्टी को आईटीसी दे देता है और उसके पास, सामने वाली पार्टी के पास कोई तरीका है भी नहीं चेक करने का कि जो भी जीएसटी मुझसे लिया गया था वो सरकार के पास पहुंचा क्या। आपके पास प्रैक्टिकली आज के टाइम पे कोई भी तरीका नहीं आप इस चीज़ को चेक कर पाएँ, अभी भी नहीं कर सकते, ये वीडियो बनाने के टाइम पे भी नहीं कर सकते। तो ये जो रिसिपेंट था, हो सकता है भोला हो, यहाँ पे तो मैंने आपको जो बना के दिखाया है ये इंसान भोला नहीं है, ये तो इस टैक्स एविजन का पार्ट बनना चाह रहा था, किसी और तरीके से बनना चाह रहा था, किसी और तरीके से बन गया है। तो ये मामा बनाना चाह रहा था, मामा बन गया है, वो अलग बात है। लेकिन कुछ ऐसे जेन्युइन बिजनेसमैन भी होते हैं जो कि इन चीज़ों में फंस जाते हैं, लेकिन कैसे बचेंगे फंसने से? सर्विसेज लेते हैं, गुड्स लेते हैं, तभी जाके बिल्स लिया करिए, बिल ट्रेडिंग कभी मत करिए, नहीं तो यही जो चीज़ मैंने आपको बताई है आपके साथ भी हो सकती है, क्योंकि आपको पता नहीं चलेगा कौन इंसान एक्चुअली सर्विसेज इधर उधर प्रोवाइड करके आपको बस इन्वॉइस दे रहा है और कौन इंसान सिर्फ और सिर्फ बिल ट्रेडिंग कर रहा है और कल को रातों रात गायब हो जाएगा। अब डिपार्टमेंट के पास क्या है पूरा का पूरा स्कैम होने के बाद? जैसे ही डिपार्टमेंट को पता चलता है कि यार बड़े सारे लोग आईटीसी ले रहे हैं और हमारे पास टैक्स तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा, तो ये चीज़ जैसे ही वो सर्च करने लग जाएंगे, थोड़ा सा इंटेरोगेट करने लग जाएंगे, उनको आइडिया लग जाएगा कि बड़ा स्कैम हो रहा है, कुछ ना कुछ तो स्कैम हो रहा है, क्योंकि एक ही जीएसटी नंबर से काफ़ी सारे लोग आईटीसी ले रहे हैं और ये जीएसटी नंबर जो है ये जीएसटी पे नहीं कर रहा। स्कैम जैसे ही बाहर निकलने वाला है, डिपार्टमेंट के पास ही सारे के सारे लोग खड़े होंगे, डीजे बॉबी जैसे सब लाइन में खड़े होंगे। सबने क्या करा होगा, सबने टैक्स एविजन करी होगी, कैसे सर्विसेज इनके पास आई नहीं थी, आईटीसी लेने की कोशिश कर रहे हैं, इनकम टैक्स बचाने की कोशिश कर रहे हैं वगैरह वगैरह। तो ये सारे लोग लाइन में खड़े होंगे इस जैसे। और चिंटू कहाँ पे होगा? चिंटू को पकड़ के अच्छे से घिसा जा सकता है, लेकिन चिंटू मिलने नहीं वाला। दिक्कत यही है, चिंटू अंडरग्राउंड हो गया होगा अपने 600 करोड़ के रेवेन्यू के साथ। इनफैक्ट उसको 600 करोड़ नहीं मिले होंगे, 600 करोड़ तो रेवेन्यू दिखाया था, इसको मिला क्या होगा चिंटू को? यह ट्रांजैक्शन पे बिल ट्रेडिंग की कमीशन कमाया होगा भाई साहब ने। तो 600 करोड़ की अगर ट्रांजैक्शन कर दी है तो कम से कम करोड़, 2 करोड़, 5 करोड़ रुपए कमा के भाई साहब अंडरग्राउंड हो चुके हैं, अपनी ज़िंदगी कहीं ना कहीं मालदीव्स में जी रहे हैं, मस्त ज़िंदगी। और डीजे बॉबी क्या करेंगे? डीजे बॉबी को पहले तो बताना पड़ेगा आपने करा क्या, करा क्यों, उसके साथ साथ जैसे ही पता चल जाएगा ईजिली ट्रांजैक्शन ट्रेस करी जा सकती है कि यहाँ पे बिल ट्रेडिंग हुई थी, आपने कोई भी सर्विसेज नहीं ली थी। क्यों? क्योंकि इसका बिजनेस था ही नहीं कभी भी।
उसके बाद इनको आईटीसी भी रिवर्स करना पड़ेगा, इनकम टैक्स बेनिफिट्स लिए गए थे वहाँ पे भी असेसमेंट खोलेगी, वो भी आपको रिवर्स करना पड़ेगा, इनकम टैक्स एक्ट में भी पेनल्टीज आएंगी झूठी ट्रांजैक्शन पे एक्सपेंस दिखाने के नाम पे। जीएसटी में भी क्या होगा, आईटीसी जितना भी लिया था पूरा का पूरा रिवर्स करेंगे, पेनल्टीज पे करनी पड़ेंगी, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा लेट पेमेंट ऑफ टैक्स की वजह से, और यहाँ पे जो आपने कमीशन दिया था ये भी जाएगा। तो लॉस ही लॉस होने वाला है। ये भी आपको प्रॉफिट दिख रहा था, ये भी लॉस बनेगा, ये प्रॉफिट दिख रहा था, ये भी लॉस बनेगा, और ये तो वैसे ही पेमेंट थी, ये तो लॉस बन ही गया है। तो ऐसे फंसेंगे डीजे बॉबी और डीजे बॉबी जैसे अनगिनत लोग जो कि सोच रहे थे कि हम बिल ट्रेडिंग आसानी से कर जाएंगे, लेकिन मामा बनाते बनाते खुद मामा बन गए। अब देखिए GST ITC Scam, ये तो मैंने आपको बता दिया कैसे होता है, किसी भी इंसान को आप समझा भी पाएंगे। बट एक और हमारे क्लाइंट हैं जो कि अभी बहुत रिसेंटली जीएसटी डिपार्टमेंट के द्वारा अरेस्ट हुए हैं, क्या गलत काम कर रहे थे, कैसे पकड़े गए वगैरह वगैरह सारी चीज़ें जानना चाहते हैं तो बताइएगा। सिलेबस का पार्ट नहीं है, दोबारा आपको बता देता हूँ, कभी आप बोलो कि क्या पढ़ा दिया, जानना चाहते हैं तो बताइएगा, किसी और दिन किसी और डिस्कशन में वो चीज़ भी मैं आपको बता दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care of yourself, good night, bye.